किसान वीरों, आज हम बात करेंगे कि गेहूं की फसल में boron 20% का Spray क्यों जरूरी होता है तथा कौन-कौन सी फसलों में Boron का Spray कर सकते हैं और इस boron 20% का Spray गेहूं की फसल में कौन सी अवस्था में करना चाहिए और इसकी सही मात्रा क्या रहेगी प्रति एकड़, और अगर हम इस Boron को किसी भी Fungicide या NPK के साथ मिलाकर Spray करना हो तो Boron की मात्रा क्या रहेगी प्रति एकड़। So, इस Video में boron 20% के बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे, मगर उससे पहले जो किसान वीर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए जानते हैं Boron के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे कि Boron को कौन-कौन सी फसलों में और किस अवस्था में प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान वीरों, Boron को आप लगभग सभी प्रकार की फसलें, सब्जियां और फूल वर्गीय फसलों में प्रयोग कर सकते हो और Boron को किसी भी अवस्था में और किसी भी फसल पे प्रयोग कर सकते हो, जिससे कि Boron देने से फसलों में Boron तत्व की कमी दूर हो जाती है। और अब बात करें कि गेहूं की फसल में Boron का Spray कब करना चाहिए, तो आप गेहूं की फसल में किसी भी अवस्था में Boron का Spray कर सकते हो, मगर ज्यादातर हमारे किसान वीर Boron को बालियां निकलने से पहले प्रयोग करते हैं और ये टाइम भी बिल्कुल ठीक है, जो कि इस समय इसका प्रयोग करने से पौधों में Boron तत्व की कमी को दूर करता है, जिससे कि इसकी Spray करने से दानों में चमक और दाने मोटे होते हैं तथा किसान भाइयों की पैदावार भी काफी अच्छी हो जाती है। इसलिए लगभग 150 ग्राम प्रति एकड़ की दर से boron 20% को 150 लीटर पानी में घोल बनाकर Spray करना चाहिए। इसके अलावा किसान वीरों, अगर Boron के साथ कोई भी Fungicide या NPK zero बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास आदि मिलाना हो तो Boron की मात्रा 100 ग्राम प्रति एकड़ ही रखनी चाहिए, जिसे हम 150 लीटर प्रति एकड़ पानी के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। मगर गेहूं की फसल में बालियां निकलने से पहले boron 20% का प्रयोग करना हो तो आपको Boron के साथ NPK zero बावन चौंतीस को ही लेना है, और अगर गेहूं की बालियां निकल जाएं तो आपको Boron के साथ NPK zero zero पचास का ही प्रयोग करना है, जिससे आपको और भी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा boron 20% को गेहूं, धान, गन्ना, कपास, मक्का, टमाटर, प्याज, गोभी, शिमला मिर्च, अंगूर, केला, आम, नींबू, अनार, सेब और सभी फलियां और फूल वर्गीय फसलों में भी इसका प्रयोग कर सकते हो, क्योंकि Boron एक तरह का Micronutrient Fertilizer है और ये एक तरह का प्रीमियम माइक्रोन्यूट्रिएंट भी कहलाता है। तो किसान वीरों, ये छोटा सा वीडियो है कि गेहूं की फसल में Boron का Spray क्यों करना चाहिए। धन्यवाद।